तो फ्रेंड्स, ये है world map. तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी दुनिया के सेवन कॉन्टिनेंट्स, फाइव ओशंस और लैटिट्यूड्स एंड लॉन्गिट्यूड्स। तो इस वीडियो में मैं आपको सभी सातों कॉन्टिनेंट्स के बारे में बताऊंगी। हम देखेंगे कि कौन सा सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है और कौन सा सबसे छोटा कॉन्टिनेंट है। हम इन कॉन्टिनेंट्स को उनके एरिया के हिसाब से, पॉपुलेशन के हिसाब से भी देखेंगे। फिर हम बात करेंगे पांचों ओशंस की, यानी पांचों महासागर की, और उनको हम area wise, volume wise, depth wise और कोस्टल लाइन वाइज भी देखेंगे। फिर हम पहुंचेंगे लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स पर। तो इसमें हम देखेंगे कौन से इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स हैं और वो कैसे हमारी अर्थ को डिवाइड करते हैं। So let's start with the first topic and learn about seven continents, और हम इनको अरेंज भी करेंगे फ्रॉम लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट। तो देखिए, सबसे पहला कॉन्टिनेंट है ये एशिया। इसके बाद next continent is Africa, then this one is Europe, और ये है नॉर्थ अमेरिका, और ये कॉन्टिनेंट है साउथ अमेरिका। और फिर यहाँ नीचे जो हमेशा बर्फ से ढका रहता है, इस कॉन्टिनेंट को कहते हैं अंटार्कटिका, और फिर है ये ऑस्ट्रेलिया। तो देखिए, ये है seven continents of the world. आइए इनको एक बार दोबारा देखते हैं। ये कॉन्टिनेंट है एशिया, ये है अफ्रीका, ये है यूरोप, ये कॉन्टिनेंट कहलाता है नॉर्थ अमेरिका, फिर है यहाँ साउथ अमेरिका, और नीचे की तरफ है अंटार्कटिका, और फिर है ये छोटा सा कॉन्टिनेंट ऑस्ट्रेलिया। अब अगर हम इन सभी कॉन्टिनेंट्स के एरिया यानी इनके क्षेत्रफल की बात करें तो देखते हैं कि कौन सा इनमें से सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है और कौन सा इनसे इनमें से सबसे छोटा कॉन्टिनेंट है। देखिए, सबसे बड़ा यानी लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है एशिया। फिर एशिया के बाद दूसरे नंबर पर आता है ये अफ्रीका। अब यहां से आप सीधे चलिए इधर, और तीसरे नंबर पर आता है एरिया वाइज नॉर्थ अमेरिका, फिर उसके नीचे साउथ अमेरिका है जो चौथे नंबर पर आता है, फिर साउथ अमेरिका से छोटा कॉन्टिनेंट है अंटार्कटिका, और फिर अब देखिए अब कौन से दो कॉन्टिनेंट्स रह गए हैं, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया। इनको देखने से ही पता चल रहा है हमें कि यूरोप छठे नंबर पर आएगा और सबसे छोटा कॉन्टिनेंट है हमारा ऑस्ट्रेलिया। आइए फ्रेंड्स, एक बार ये एरिया वाइज जो कॉन्टिनेंट्स हमने लगाए हैं इनको दोबारा देख लेते हैं, कैसे हम मैप में चले हैं ये दोबारा देख लेते हैं, इससे आपको याद हो जाएगा, कोई ट्रिक लगाने की जरूरत नहीं है, बस अपना ध्यान यहाँ पे दीजिए कि कैसे हम मैप पे मूव कर रहे हैं। देखिए, सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है एशिया, फिर हम एशिया से इधर सीधा अफ्रीका की तरफ आए, फिर हम और सीधा आगे गए नॉर्थ अमेरिका, फिर नॉर्थ अमेरिका से नीचे आए, फिर साउथ अमेरिका से नीचे आए, अंटार्कटिका की तरफ। और फिर जब अंटार्कटिका तक हम आ गए हैं, हमारे पास दो कॉन्टिनेंट्स बचते हैं, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया। वो अभी मैंने आपको बताया था कि ये कॉमन सेंस है कि यूरोप नेक्स्ट आएगा और सबसे छोटा आएगा ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आपको कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है, बस अपने हम जैसे जैसे मैप पे मूव करें हैं वो चीज ध्यान में रखें। अब फ्रेंड्स हम देखेंगे कि कौन से कॉन्टिनेंट की सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है और कौन से कॉन्टिनेंट की सबसे कम पॉपुलेशन। तो आइए इनको पॉपुलेशन वाइज देखते हैं सभी कॉन्टिनेंट्स। तो देखिए सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है एशिया की। हमने पढ़ा था कि सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट भी एशिया है तो उसकी पॉपुलेशन भी सबसे ज्यादा, ठीक है। फिर दूसरे नंबर पर हमने एरिया वाइज देखा था कि अफ्रीका है, तो अभी भी पॉपुलेशन वाइज भी दूसरे नंबर पर अफ्रीका ही है। फिर फ्रेंड्स हम एरिया वाइज में कहाँ गए थे? हम यहाँ से सीधा गए थे नॉर्थ अमेरिका की तरफ, पर ऐसा नहीं है पॉपुलेशन वाइज। पॉपुलेशन वाइज तीसरे नंबर पर आता है यूरोप। अब यूरोप के बाद हम सीधे आ जाएंगे नॉर्थ अमेरिका की तरफ, तो चौथे नंबर पर पॉपुलेशन वाइज आता है नॉर्थ अमेरिका। फिर हम नॉर्थ अमेरिका से नीचे जाएंगे साउथ अमेरिका की तरफ, ठीक है, तो पांचवें नंबर पर है साउथ अमेरिका। अब देखिए दो कॉन्टिनेंट्स बच गए हैं, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका। तो हम कहाँ जाएंगे? कॉमन सेंस क्या कहती है, ज्यादा पॉपुलेशन किसकी होगी, ऑस्ट्रेलिया की या अंटार्कटिका की? ऑब्वियसली ऑस्ट्रेलिया की, ठीक है, क्योंकि अंटार्कटिका तो सारा टाइम ही आइस से कवर्ड रहता है, वहां पे पॉपुलेशन बहुत कम है। तो छठे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया आता है और सबसे छोटा पॉपुलेशन वाइज है Antarctica. So let's revise this once more population wise. देखिए जैसे हमने एरिया वाइज स्टार्ट करा था, पॉपुलेशन वाइज भी हमें वैसे ही स्टार्ट करना है। एशिया की सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है, फिर हम एरिया वाइज अफ्रीका में गए थे, उसी तरह से अफ्रीका की पॉपुलेशन दूसरे नंबर पर ही है। अब चेंज आता है कि एरिया वाइज हम थर्ड नंबर पर नॉर्थ अमेरिका की तरफ गए थे, पर पॉपुलेशन वाइज हम थर्ड नंबर पर यूरोप की तरफ जाएंगे। फिर हम वही अपना रूट फॉलो करेंगे, नॉर्थ अमेरिका, फिर उससे नीचे आएंगे साउथ अमेरिका, और फिर हमें पता है कि उससे उससे कम पॉपुलेशन है ऑस्ट्रेलिया की, और फिर सबसे कम पॉपुलेशन है अंटार्कटिका की, ठीक है। Now we will learn five oceans of the world, यानी दुनिया के पांच महासागर सीखेंगे हम, और हम उनको ये भी देखेंगे उनमें से कि कौन सा सबसे बड़ा ओशन है और कौन सा सबसे छोटा ओशन है। तो अपने world map को हम दोबारा ले आते हैं। ये है हमारा world map. अब देखते हैं यहाँ पे फाइव ओशंस को। तो देखिए यहाँ पर है पैसिफिक ओशन।
अब देखिए यहाँ पर मैंने दो जगह पैसिफिक ओशन लिखा है, तो क्या दो ओशन पैसिफिक ओशंस हैं? नहीं, ऐसा नहीं है, पैसिफिक ओशन एक ही है, पर क्योंकि ये एक world map है तो यहाँ पे हमने दो जगह पैसिफिक ओशन लिखा है। देखिए जो हमारी अर्थ है वो राउंड है, आपने ग्लोब तो देखा ही होगा, ग्लोब भी राउंड होता है, राइट। तो ये सारा पैसिफिक ओशन एक ही है, पर since it is a world map, ये एक सरफेस, प्लेन सरफेस है, तो इसलिए हमने यहाँ पे दो जगह पैसिफिक ओशन लिखा है, पर रियलिटी में एक ही पैसिफिक ओशन है। फिर देखिए यहाँ पर है अटलांटिक ओशन। फिर देखिए नेक्स्ट ओशन जो इधर की तरफ है वो है इंडियन ओशन। यही एक ऐसा ओशन है जिसे कंट्री के नेम पर, अ, नाम से नेम करा गया है। इंडिया हमारी कंट्री है तो उसके नाम पर इंडियन ओशन। फिर नीचे आइए इस तरफ, नीचे की तरफ है सदर्न ओशन। कई बुक्स में इस ओशन को अंटार्कटिक ओशन भी बोला गया है, तो एक ही है ये ओशन, सदर्न ओशन भी कह सकते हैं और इसको अंटार्कटिक ओशन भी। फिर नेक्स्ट ओशन जो ऊपर की तरफ है उसे कहा जाता है आर्कटिक ओशन। तो ये है पांच ओशंस यानी दुनिया के पांच महासागर। दोबारा से मैं आपको ये दिखा देती हूँ कौन कौन से ओशंस हैं। ये है पैसिफिक ओशन, फिर इधर की तरफ है Atlantic Ocean, then we have Indian Ocean, फिर नीचे की तरफ है सदर्न ओशन और सबसे ऊपर है आर्कटिक ओशन। तो ये है दुनिया के पांच महासागर। अब बात आती है लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट। देखिए लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट के लिए चार पांच पैरामीटर्स होते हैं। कौन कौन से? Area, volume, depth wise and coastal line wise. तो एरिया का क्या मतलब होता है? एरिया का मतलब क्षेत्रफल, यानी हर एक ओशन का कितना क्षेत्रफल है उसके हिसाब से हम इनको अरेंज करेंगे। फिर नेक्स्ट वॉल्यूम, वॉल्यूम यानी कि उन वो कितना वाटर है उनमें, कितना पानी है उनमें। फिर है डेप्थ वाइज, यानी ओशन की कितनी गहराई है, कितनी डेप्थ है। और चौथा पैरामीटर है कोस्टल लाइन। कोस्टल लाइन यानी उनकी तटीय रेखा। ये देखिए ये सारी क्या है, उनकी कोस्टल लाइन है, तटीय रेखा। तो किस ओशन की सबसे बड़ी तटीय रेखा है, किसकी सबसे छोटी कोस्टल लाइन है, उसके हिसाब से हम इनको अरेंज करेंगे। तो फ्रेंड्स ये जो पहले तीन पैरामीटर्स हैं, एरिया, वॉल्यूम और डेप्थ वाइज, तो इन तीनों पैरामीटर्स में अब हम लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट ओशंस को अरेंज करेंगे। और एक बात मैं पहले ही आपको बता दूं कि इन तीनों, तीनों ही पैरामीटर्स में ये सीक्वेंस सेम रहेगी, सिर्फ कोस्टल लाइन वाइज है जो चेंज होएगी, उसको हम बाद में देखेंगे। पहले हम एरिया, वॉल्यूम और डेप्थ वाइज इन ओशंस को अरेंज कर लेते हैं।
तो देखिए, सबसे बड़ा ओशन कौन सा है? पैसिफिक ओशन यही एरिया वाइज सबसे बड़ा है, वॉल्यूम वाइज भी यही बड़ा है और डेप्थ वाइज भी यही बड़ा है। फिर नेक्स्ट ओशन आता है अटलांटिक ओशन। फिर तीसरे नंबर पर ओशन आता है इंडियन ओशन, उससे छोटा ओशन है सदर्न ओशन और सबसे छोटा ओशन है आर्कटिक ओशन। यही अभी मैंने आपको सीक्वेंस बताई थी पहले, जब मैं आपको बता रही थी ओशंस के बारे में कौन कौन से पाँच महासागर हैं। देखिए वही सारी सीक्वेंस है इनकी एरिया, वॉल्यूम और डेप्थ वाइज भी। तो हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे पैसिफिक ओशन से, फिर हम सीधा यहाँ अटलांटिक ओशन की तरफ जाएँगे, फिर हम नीचे इंडियन ओशन की तरफ जाएँगे और फिर उससे नीचे सदर्न ओशन की तरफ और फिर बिल्कुल ऊपर आर्कटिक ओशन की तरफ। So remember, Pacific Ocean is the largest ocean and Arctic Ocean is the smallest ocean. Okay, अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कोस्टल लाइन की। अब कोस्टल लाइन वाइज जब हम इन ओशंस को अरेंज करते हैं तो इनमें बस एक छोटा सा चेंज आता है। लेट्स सी क्या चेंज आएगा। तो सबसे बड़ा जो ओशन कोस्टल लाइन वाइज है वो पैसिफिक ओशन ही है। उसके बाद नेक्स्ट अटलांटिक ओशन ही है, जैसे अभी हमने सीक्वेंस देखी थी वही चल रही है अभी तक। फिर थर्ड नंबर पर इंडियन ओशन ही है, यानी वन, टू और थ्री यही सीक्वेंस सेम है अभी तक जो हमने एरिया, वॉल्यूम और डेप्थ वाइज देखी थी। कोस्टल लाइन वाइज भी वही सीक्वेंस है। चेंज कहाँ आता है? चेंज आता है कि नेक्स्ट सदर्न ओशन होगा या आर्कटिक ओशन होगा। देखिए फ्रेंड्स, आप ये आर्कटिक ओशन की तरफ देखिए, ये जो लैंड मास है यहाँ ज्यादा है, तो जो कोस्टल लाइन है इस तरफ ज्यादा है as compare to southern ocean. Southern ocean में सिर्फ अंटार्कटिका ही है, तो इसलिए आर्कटिक ओशन आता है चौथे नंबर पर और सदर्न ओशन आता है फिफ्थ नंबर पर। तो ये यही चेंज है कोस्टल लाइन वाइज, बाकी फर्स्ट थ्री वही रहेंगे, सिर्फ फोर्थ नंबर पर अब आर्कटिक ओशन हो जाता है और लास्ट होता है सदर्न ओशन। अब नेक्स्ट फ्रेंड्स, मैं आपको कुछ टर्म्स बता, बताने वाली हूँ कॉन्टिनेंट से रिलेटेड। ये टर्म्स I am sure आपने सुनी तो होंगी, बट शायद आपको इनका स्पेसिफिक मीनिंग ना पता हो। तो आइए उन टर्म्स को समझते हैं। पहली टर्म है यूरेशिया। अब यूरेशिया किसे कहते हैं? देखिए अभी हमने ये दो कॉन्टिनेंट्स पढ़े थे, यूरोप और एशिया। अब इन दोनों रीजन्स को मिलाकर एक टर्म बनी है यूरेशिया। देखिए यूरेशिया कोई सेपरेट कॉन्टिनेंट नहीं है, ये किसी कॉन्टिनेंट को नाम नहीं दिया है, ये सिर्फ इन दोनों रीजन्स के बारे में बात करने के लिए, अगर हमें इकट्ठे इनके बारे में बात करनी होती है तो हम इनको बोलते हैं यूरेशिया।
देखिए, अगर आप ध्यान से देखें तो ये दोनों ही एक ही लैंड मास है, यूरोप और एशिया का लैंड मास एक ही है, बस इनको ये दोनों को डिवाइड करती है ये लाइन। और ये लाइन क्या है? ये लाइन है यूरल माउंटेन। यूरल माउंटेन्स के इस तरफ यूरोप है और उसके दूसरी तरफ एशिया है, और दोनों को मिलाकर कहा, क्या कहा जाता है? यूरेशिया। अब नेक्स्ट टर्म है ओशिनिया। तो देखिए ओशिनिया में क्या-क्या होता है। ओशिनिया में ऑस्ट्रेलिया है और ऑस्ट्रेलिया के आसपास बहुत सारे आइलैंड्स हैं। तो ऑस्ट्रेलिया और वो बहुत सारे आइलैंड्स मिलकर बनाते हैं ओशिनिया। जैसे कि इसमें आता है मेलिनीशिया, माइक्रोनेशिया, पॉलिनेशिया, ऐसे और भी बहुत सारे रीजन्स हैं जो ओशिनिया के पार्ट होते हैं। ये सारी डिटेल्स फ्रेंड्स मैं आपको और डिटेल में आपको जब पढ़ाऊंगी जब मैं ऑस्ट्रेलिया एज अ कॉन्टिनेंट एक सेपरेट वीडियो बनाऊं। तो अभी के लिए आप सिर्फ इतना समझ लीजिए कि ये जो ओशिनिया ये एक टर्म है, ये कोई एक सेपरेट कॉन्टिनेंट नहीं है, ये सिर्फ एक, एक टर्म है जिसमें ऑस्ट्रेलिया और उसके आसपास के बहुत सारे आइलैंड्स आते हैं। अब थर्ड टर्म है अमेरिकास। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ये दो दिख रहे हैं कॉन्टिनेंट्स, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका। तो ये दोनों ये आपस में जुड़े हुए हैं। देखिए इनका लैंड मास यहाँ से कनेक्टेड है। तो इन दोनों को मिलाकर एक टर्म बनाई गई है जिसे कहा जाता है अमेरिकास। याद रखिए कि ये अमेरिकास करके कोई सेपरेट कॉन्टिनेंट नहीं है, ये सिर्फ एक टर्म यूज होती है, सिर्फ एक नाम दिया गया है नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को मिला। तो ये तीन नई टर्म्स मैंने यहाँ आपको बताई हैं, यूरेशिया, ओशिनिया एंड अमेरिकास। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है लैटिट्यूड्स एंड लॉन्गिट्यूड्स। फ्रेंड्स देखिए, ये लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो ये बात समझ लीजिए कि ये एक्चुअल लाइंस नहीं है, ये इमेजिनरी लाइंस हैं जो हमने बनाई हुई। किस लिए बनाई हुई है? ये हेल्प करती हैं लोकेशंस को आइडेंटिफाई करने में। अब जैसे आपने अपने घर की लोकेशन किसी अपने फ्रेंड को भेजनी है तो आप उसको अपनी लोकेशन सेंड करते हैं, तो ये लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड ही हेल्प करवाता है उस लोकेशन को आइडेंटिफाई करने में। जीपीएस हम यूज करते हैं व्हेनेवर we are driving और we are using a taxi, तो वो जीपीएस आपको रास्ता बताता है, आपका वे बताता चला जाता है। वो कैसे बताता है? ये लॉन्गिट्यूड्स और लैटिट्यूड्स हेल्प करते हैं। तो लॉन्गिट्यूड्स और लैटिट्यूड्स बहुत इंपॉर्टेंट है लोकेशंस को आइडेंटिफाई करने के लिए।
तो आइए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लैटिट्यूड्स के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड होता है इक्वेटर, जो ज़ीरो डिग्री पे होता है। ये अर्थ के बिल्कुल सेंटर से जा रहा होता है और हमारी अर्थ को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। ऊपर के पार्ट को कहते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फेयर और नीचे के पार्ट को कहते हैं सदर्न हेमिस्फेयर। अब देखिए, आप कॉन्टिनेंट्स को देखिए, नॉर्थ अमेरिका जो है वो कंप्लीटली नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में है। एशिया भी ऑलमोस्ट नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में ही है, राइट? और पीछे यूरोप भी कंप्लीटली नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में ही है। पर अगर हम अफ्रीका की बात करें तो वो आ, कुछ नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में उसका एरिया और कुछ सदर्न हेमिस्फेयर में। इसी तरह से साउथ अमेरिका भी मोस्टली सदर्न हेमिस्फेयर में है, पर कुछ उसका एरिया नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में है। बट ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका दोनों ही कंप्लीटली सदर्न हेमिस्फेयर में है। तो ये सारी चीजें फ्रेंड्स आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, इस पे क्वेश्चंस आ सकते हैं कि ऐसा कौन सा कॉन्टिनेंट है जो बिल्कुल नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में है, या ऐसे कौन से कॉन्टिनेंट्स हैं जो बिल्कुल सदर्न हेमिस्फेयर में है, या ऐसे कौन से कॉन्टिनेंट्स हैं जो दोनों हेमिस्फेयर्स में है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको यहाँ बताए हैं। Now let's get back to our latitude. तो अब इक्वेटर को बेस बनाकर अगर हम और पैरेलल लाइंस ड्रॉ करें, ऊपर भी और नीचे भी, देखिए ऊपर भी और नीचे भी, और हम ऐसी पैरेलल लाइंस ड्रॉ करते जाएं ऊपर नॉर्थ पोल तक और नीचे साउथ पोल तक, तो ये सभी लाइंस कहलाती हैं लैटिट्यूड्स। ठीक है, ये पैरेलल लाइंस होती हैं, ये एक दूसरे को नहीं काटती हैं। अब इन्हीं लैटिट्यूड्स को देखिए अर्थ पर, तो ये देखिए ये इक्वेटर है जिसने डिवाइड करा है अर्थ को दो इक्वल पार्ट्स में। अब देखिए इसके पैरेलल कैसे ये ऊपर लैटिट्यूड्स रन कर रहे हैं, बिल्कुल पैरेलल है इसके। ठीक है, तो ये ऐसे नॉर्थ पोल तक सारे लैटिट्यूड्स ऊपर की तरफ जा रहे हैं, और इसी तरह से इक्वेटर के नीचे भी पैरेलल लाइंस है, ये देखिए, और ये कहां तक जा रही है, ये साउथ पोल तक जा रही है। तो इक्वेटर के ऊपर वाले पार्ट में जब हम लैटिट्यूड ड्रॉ करते हैं, उनको नेम करते हैं, तो वी यूज डिग्री नॉर्थ, और जब हम इक्वेटर के नीचे लैटिट्यूड्स के बारे में बात करते हैं तो हम उनको रेफर करते हैं यूजिंग डिग्री साउथ। तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि ये जो इक्वेटर है ये बहुत इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड है। इसके अलावा भी कुछ और इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड्स हैं, वो देख लेते हैं। Tropic of Cancer at 23 one and half degree north.
Next important latitude is Tropic of Capricorn at 23 one and half degree south. फिर है Arctic Circle at 66 one and half degree north and Antarctic Circle at 66 one and half degree south. तो ये पाँच इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड्स हैं फ्रेंड्स, ये आपको पता होने चाहिए क्योंकि इन पर काफी सारे क्वेश्चंस बनते हैं और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है इनको याद रखना। जैसे कि एक क्वेश्चन मैं आपको अभी बता देती हूँ, ऐसा कौन सा कॉन्टिनेंट है जिस पे से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इक्वेटर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न तीनों ही पास करते हैं? कौन सा ऐसा कॉन्टिनेंट है? यस, it is Africa. ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये याद रखना होगा कि ये जो पाँच मेन लैटिट्यूड्स हैं ये किन किन कॉन्टिनेंट से पास करते हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट अब हम समझेंगे लॉन्गिट्यूड। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट लॉन्गिट्यूड होता है वो है प्राइम मेरिडियन, जो है जीरो डिग्री पे। ये प्राइम मेरिडियन अर्थ को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है, वेस्टर्न हेमिस्फेयर में और ईस्टर्न हेमिस्फेयर में। देखिए अभी जैसे हमने लैटिट्यूड्स देखे थे कि वो इमेजिनरी लाइंस होती हैं, ऐसे ही लॉन्गिट्यूड्स भी इमेजिनरी लाइंस ही होती हैं। लॉन्गिट्यूड्स देखने में ऐसी होती हैं, देखिए ये पैरेलल नहीं होती हैं लैटिट्यूड्स की तरह, ये ऐसी होती हैं, ऊपर से जाकर ये नॉर्थ पोल में मिलती हैं और नीचे से जाके ये साउथ पोल में मिलती हैं। तो ये लैटिट्यूड्स की तरह पैरेलल नहीं होती हैं। देखिए आप इधर ध्यान से देखिए, ये जो लॉन्गिट्यूड्स हैं इनके बीच का डिस्टेंस सबसे मैक्सिमम कहाँ पर है? सेंटर में है। और जैसे जैसे ये पोल्स की तरफ, चाहे वो नॉर्थ पोल हो चाहे वो साउथ पोल हो, पोल्स की तरफ मूव करती हैं, इनके बीच का डिस्टेंस कम होता चला जाता है। ठीक है, ये सारी की सारी जाकर नॉर्थ पोल पे टच करती है और नीचे साउथ पोल पर टच करती है। ठीक है, तो ये था लॉन्गिट्यूड्स और लैटिट्यूड। अब फ्रेंड्स अगर हम सबसे इंपॉर्टेंट लॉन्गिट्यूड प्राइम मेरिडियन को ले लें और सबसे इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड इक्वेटर को ले लें, तो देखिए ये दोनों इमेजिनरी लाइंस एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही हैं, यहाँ मिल रही हैं ये, राइट। तो ये एरिया, ये ओशन है, कौन सा ओशन बताया था मैंने आपको, ये अटलांटिक ओशन, राइट। तो ये अटलांटिक ओशन में कहीं जाकर मिल रही है। आइए इस एरिया को थोड़ा सा जूम करते हैं। देखिए इस जहां पे इंटरसेक्ट हो रही हैं उस एरिया को कहा जाता है गल्फ ऑफ गिनी। अब इस पर्टिकुलर पॉइंट को क्या कहा जाता है जहां पे ये इंटरसेक्ट कर रही है? ये एक इमेजिनरी आइलैंड है जिसको नाम दिया गया है नल आइलैंड। यहाँ पे कोई जमीन नहीं है, बस ये एक इमेजिनरी आइलैंड है जिसको कहा जाता है नल आइलैंड। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए याद रखना कि ये कहाँ पर इंटरसेक्ट होती है, उस एरिया को क्या कहा जाता है, गल्फ ऑफ गिनी, और इस पॉइंट को क्या कहा जाता है, नल आइलैंड।
तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी video basics of world map पर, जिसमें हमने सेवन कॉन्टिनेंट्स, फाइव ओशंस और लॉन्गिट्यूड्स और लैटिट्यूड्स के बारे में पढ़ा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर करें। Thanks for watching, see you in the next video, bye bye.